ड्यूक सीनियर और ड्यूक फ्रेडरिक, दो भाई हैं। और पोजीशन होल्डर कौन है? ड्यूक सीनियर है। और उसका छोटा भाई कौन है? ड्यूक फ्रेडरिक है। मैं लिख भी देती हूँ, ठीक। सो हमारे पास हो गए यहाँ पे, लेट्स से ड्यूक सीनियर और ड्यूक फ्रेडरिक। ड्यूक सीनियर की बेटी है रोजलिन और ड्यूक फ्रेडरिक की बेटी है सीलिया। अब ये लोग हैं यहाँ पे साथ में। नाउ ड्यूक फ्रेडरिक ने क्या करा? ड्यूक फ्रेडरिक ने अपने भाई की पोजीशन को हथिया लिया, सब कहते हैं, करा और अपने भाई को कहाँ से, यहाँ से निकाल दिया, एग्जाइल। एंड अब ये भाई कहाँ जाके रहेगा? फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। So let's remove Duke senior from here और कहाँ लेकर के चलेंगे हम लोग ड्यूक सीनियर को? वो आ गए यहाँ पे फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। अब जब ड्यूक सीनियर यहाँ पे आए, ये बड़े भाई हैं, so there are lords and other people along with him. So जब ड्यूक सीनियर यहाँ से गए थे तो उनके साथ उनके लॉर्ड कौन-कौन से गए? एक है एमियंस, लॉर्ड एमियंस और लॉर्ड जैक्विस। ड्यूक सीनियर के साथ कौन-कौन आ गया? लॉर्ड एमियंस और लॉर्ड जैक्विस। अब ये जो दोनों हैं ना, दोनों के कुछ एक फीचर्स हैं। Lord Amiens and Lord Jacques, they are popular for certain things. क्या क्या है? जो एमियंस हैं ये एक टैलेंटेड सिंगर है, टैलेंटेड सिंगर, अच्छा गाता है। और जो हमारा ये जैक्विस है, लॉर्ड जैक्विस, ये क्या है? ये एक मेलनकली फिलोसोफर है। मेलनकली फिलोसोफर मतलब बहुत सोचता है दुनिया के बारे में, बहुत सारी चीजें सोचता है, and is a sad person, बहुत ज्यादा depressed and sad person. So melancholy philosopher, ये हो गए इन दोनों के एट्रीब्यूट्स। ड्यूक सीनियर और ड्यूक सीनियर के साथ ये सारे लोग आ गए। अब यहाँ पे कौन रह गया? ड्यूक फ्रेडरिक, उनकी डॉटर सीलिया और सीलिया की कजन रोजलैंड, ये लोग रह रहे हैं ना। Rosalind is not that happy, थोड़ा सा वहां पे कुछ कुछ इशू चल रहा है। अब इसी में यहीं पे there is another family. So another family को देख लेते हैं। अनदर फैमिली किसकी है? ये है हमारे, अ, D Boyce family. So father क्या है? फादर का नाम है Roland D Boyce. Father Roland de Boys. Father की हो चुकी है डेथ, फादर की हो चुकी है डेथ। तो जब आपको प्ले के अंदर जब कैरेक्टर्स आएँगे तो वहाँ पे आपको ये रोलैंड डी बॉयज नहीं मिलेंगे, इनके बेटे मिलेंगे। अब ये बेटे कौन-कौन से हैं? बेटों में हमारे पास है ओलिवर और ऑरलैंडो। ओलिवर और ऑरलैंडो। एक और भाई है, उसका क्या नाम है? Jacques de Bois. Jacques de Bois. ये दोनों जैक्वेस के बीच में कंफ्यूज नहीं होंगे। एक आपका डी बॉयज का बेटा है, उसका पूरा नाम, और ये बिल्कुल लास्ट में आएगा, एकदम आखिर आखिर में, है ना, बिल्कुल लास्ट में आएगा। और ये लॉर्ड जैक्वेस है, ही इज द पर्सन जो वो वर्ल्ड इज ए स्टेज वाली जो लाइन है वो किसके क्रेडिट में है? लॉर्ड जैक्वेस के वहाँ पे क्रेडिट में है। अब ये जो हमारा ओलिवर है और ओरलैंडो है, ओलिवर क्या कर रहा है? ओरलैंडो उससे शिकायत कर रहा है कि भाई मुझे जो हिस्सा मिलना चाहिए था फादर के उसमें, अ, प्रॉपर्टी में से, या जो मुझे सुविधाएँ मिलनी चाहिए थी एजुकेशन एंड ऑल की, यू आर नॉट प्रोवाइडिंग। तो इस चीज़ को लेकर के वो उससे बात कर रहा है और ये इसको ओलिवर उसको बिल्कुल भी क्रेडिट, क्रेडिट नहीं दे रहा, कुछ भी नहीं दे रहा। इनफैक्ट वो एक ऐसा प्लान करता है कि I get rid of Orlando. कैसे प्लान करते हैं? यहाँ पे ड्यूक फ्रेडरिक के कोर्ट में है हमारा Charles, and Charles is a wrestler. Charles क्या है? रेसलर है। अब ये ओरलैंडो और ये चार्ल्स के बीच में होता है क्या, अरेंज किया जाता है रेसलिंग मैच, और उसको पक्का पता है कि भाई चार्ल्स इतना ज्यादा स्ट्रांग कैंडिडेट है दैट ओरलैंडो की तो वो छुट्टी कर देगा। होता उल्टा है, हु विंस? Orlando wins. अब ये जो मैच है ये कौन देख रहा था? ये सीलिया और रोजलिंड भी। इन दोनों के बीच में हो जाता है प्यार। So they fall in love. कौन कौन? Orlando and Rosalind, they fall in love. फिर इधर कोई कोई बात हो जाती है एंड जो हमारे ड्यूक हैं फ्रेडरिक, रोजलिंड को बैन कर देते हैं। एंड रोजलिंड इज लाइक कि भैया मैं यहाँ नहीं रह सकती। कहाँ जाएगी रोजलिंड? फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। सो रोजलिंड यहाँ से कहाँ मूव कर जाएगी? यहाँ पे। And here she will have another name. कौन सा नेम आ जाएगा यहाँ पे रोजलिंड के लिए? गेनीमीड। <coughs> गैनीमीड, और इसका मतलब क्या होता है? जोव्स ओन पेज या जोव्स सर्वेंट। सो रोजलिंड के दो नाम याद रखेंगे हम लोग, Rosalind and what is the other name, जो उसका डिफरेंट नेम है वो क्या है? गैनीमीड है। सो, ये हो गया। अब रोजलिंड को हम लोग यहाँ से हटा दें। रोजलिंड कहाँ चली गई? वहां पे फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। अकेले गई? नहीं, अकेले नहीं गई, साथ में उसके कौन गया? उसकी cousin Celia. So Celia is also there. Celia भी रोजलिंड के साथ जाती है। सो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे सीलिया एंड सीलिया। सो ये एक बॉय बनती है। रोजलिंड क्या बनती है? यंग बॉय। और सीलिया भी जाती है। सीलिया का वहां पे नाम होता है एलिना। एलिना का मतलब है स्ट्रेंजर। वैसे तो एलिना का मतलब नहीं पूछेंगे, बट जस्ट क्योंकि हम लोग गेनीमीड लिख रहे हैं, गेनीमीड इज जो गॉड का सर्वेंट, उस तरीके से जोव्स ओन पेज। तो ये सीलिया। अब सीलिया को भी यहाँ से हम लोग कर देते हैं रिमूव। ठीक, तो अब एक तरीके से यहाँ पे सिर्फ रह गए कौन? ड्यूक फ्रेडरिक और जो भी उनके साथ दूसरे बंदे होंगे। रोजलिन और सीलिया पहुंच गई फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। ड्यूक सीनियर पहले से ही वहां पे हैं, वो लॉर्ड्स उनके साथ हैं। इस वाले में से भी ओरलैंडो क्या करता है, आ जाता है भाग के यहाँ पे फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। So Orlando is also here. अच्छा, यहाँ पे इनके सर्वेंट्स का भी नाम लिख लेंगे। ये आपके सर्वेंट्स हैं एडम और डेनिस भी। एडम और डेनिस, ये सर्वेंट्स हैं। Adam is the old servant जो एक बार को इमोशनल होके कहता है कि भाई मेरी सारी चीजें तुम ले लो, मतलब he is ready to give everything, उसके पास जितना भी सब कुछ है वो सब ओरलैंडो को देने को राजी है। सो ये वाला परिवार है। अब यहाँ से कौन आ जाता है यहाँ पे? ओरलैंडो। उसके पीछे पीछे कौन आ जाएगा? ओलिवर। बीच में ओरलैंडो क्या होता है? ओलिवर की जान बचाता है। अब इस जान बचाने की वजह से there is this हृदय परिवर्तन, चेंज ऑफ हार्ट, और दोनों भाइयों में वापस से वो जो इमोशनल बॉन्डिंग होनी चाहिए वो डेवलप हो जाती है। So now everybody is here. यहाँ से भी हम लोग इनको सबको हटा देते हैं। अच्छा, और जब ये लड़कियां आई थी ना तो अकेले नहीं आई थी, उनके साथ आया था टच स्टोन। टच स्टोन, टच स्टोन क्या है? क्लाउन है, कोर्ट क्लाउन, क्लाउन या फूल जैसे भी लिखना चाहें। अब ये लोग यहाँ पे आ गए ना।
ठीक है, Rosalind is in boys attire, आदमी के उसमें है, सीलिया ये लेडी के उसमें है थोड़ा सा, एंड टच स्टोन वहाँ पे कोर्ट क्लाउन है, ओरलैंडो और ओलिवर भी पहुँच चुके हैं। सो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग थोड़ा सा मूव कर लेते हैं और पूरे तरीके से फोकस करते हैं अपने फॉरेस्ट ऑफ आर्डन पे। फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में पहले से कुछ हैं हमारे शेफर्ड्स, मतलब those who are living there only. So इस जो वहाँ पे जो शेफर्ड्स रह रहे हैं उसके अंदर है आपके पास एक कोरिन, कोरिन ये है एक ओल्ड कोरिन के अलावा वहाँ पे है Silvius. Silvius is young shepherd. फिर ये दोनों शेफर्ड्स हो गए। अब दो लेडी हैं वहाँ पे, एक है फीबी और एक है Audrey, and there is another person William. Phoebe ये शेफर्डेस है, ऑड्रे गोथर्ड है और विलियम कंट्रीमैन है। ये लोग यहाँ पे फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में पहले से हैं। These people are there. अब जब सब लोग यहाँ पे जमा हो गए, नाउ रोजलिन और कौन साथ में, मतलब ओरलैंडो लव्स रोजलिंड, लेकिन रोजलिंड भी ओरलैंडो को प्यार करती है, बट यहाँ पे वो किस फॉर्म में है, गेनीमीड के फॉर्म में है। सो अभी मैंने उधर से आरो नहीं बनाया है, अभी मैंने सिर्फ ओरलैंडो की तरफ से आरो बनाया है। ओरलैंडो लव्स रोजलिंड। फिर उसी तरीके से रोजलिंड की तरफ से भी, चलिए दोनों की तरफ से बना लेते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। ये हमारे पेयरिंग है, सो रोजलिन और ओरलैंडो की पेयरिंग है। फिर हमारे सीलिया और ओलिवर की पेयरिंग है। ये आपके एक पेयर्स हो गए। यहाँ पे विलियम पसंद करता है ऑड्रे को और सिल्वियस पसंद करता है फीबी को। सो जो फाइनल चीजें होंगी उसके अंदर सिल्वियस एंड फीबी और Touchstone and Audrey. So Silvius and Phoebe, ऑड्रे। ये एक तरीके से आप कह लीजिए कि ये आपकी चार पेयरिंग यहाँ पे होगी। होगा क्या यहाँ पे, Orlando is very much in love with Rosalind, वो उसके लिए, अ, कि मैं क्या करूँ क्या करूँ, will be very worried. So Rosalind कहेगी that you will get Rosalind और तुम्हारे सामने वो आ जाएगी, चलो मैं प्रिटेंड करता हूँ that I am Rosalind and, uh, let's have this fake marriage, ये वो करके थोड़ा वहाँ पे काफ़ी आपका इंसिडेंट दिखाया गया है। ओरलैंडो ओलिवर के बीच में भी there are points कि किस तरीके से वो जान बचाता है and then there boys are together. इधर ये जो हमारे शेफर्ड्स और शेफर्डेस हैं इनके बीच में भी दिखाया जाएगा कि how one loves the other. जैसे विलियम है, विलियम लव्स ऑड्रे, लेकिन नहीं वो साथ में नहीं होते हैं। बाद में क्या होता है, बिल्कुल एकदम एंड में ये जो हमारा कैरेक्टर है यहाँ पे Jacques de Bois, Jacques de Bois ये बिल्कुल लास्ट में आएगा और क्या इन्फॉर्म करेगा that Duke Frederick ये मोनास्ट्री में जा रहा है और वो जो सारा कुछ है वो किसको रिटर्न कर रहा है, ड्यूक सीनियर को। इस-, और यहाँ पे फिर ये सारे मैरिजेस होंगे और ब्लेसिंग देने के लिए आर कैरेक्टर will come hymen, ये है god of marriage, Hymen will come और ब्लेसिंग मिलेगा। और लास्ट में एपिलॉग के केस में रोजलिंड का एपिलॉग है। सो ये थे आपके कैरेक्टर्स। छोटा कर देती हूँ ताकि आपको सारे एक साथ दिख जाएं। हम्म, ये सारे आपके कैरेक्टर्स थे As You Like से रिलेटेड।